प्रणाम पितामा, प्रणाम गुरुवर, इस समय कैसे आहे पुत्र, मैं आपके पास एक निवेदन लेकर आया हूँ पितामा, अब हाउर क्या चाहते हो वत्स, ये तो आप जानते ही हैं पितामा, के युद्ध की तो ठहर चुकी है, इसलिए मैं आपसे अनुरोध करने आया ह क्या आप हस्तिनापुर सेना का प्रधान सेनापती बनना स्विकार करें। इस सम्मान के लिए अपने गुरु आचारियो द्रोण को आमंत्रत क्यों नहीं करते पुत्र। अब आपके होते हुए, पुत्र दुर्योधर्म भला किसी और के विशे में कैसे सोच सकता है ता, श मुझे यह उत्तरदाहित्व स्विकार है। अरे, अब तो तुमारी विजए में संदे ही नहीं है भांजे दुर्योधन। परन्तु एक बात अभी ध्यान से सुनलो, पुत्र दुर्योधन। पांधाव भी मुझे तुमसे कम प्रीय नहीं। फिर भी मैं इस युद्ध में मैं तुमारे साथ हूँ, मैं प्रते दिन उनके दस हजार योधा और सैनिकों का वद्ध भी करूँगा। किन्तु अर्चुन फिर अर्चुन है वद्स। वो मुझे पराजित भी कर सकता है और मेरी मृत्यों का कारण भी बन सकता है। आप अर्जुन की चिंतना की जगंगा पुत्र उसके शफ पर मेरा अधिकार है। मुझे अपनी बात समाप्त करने दो अंग राज। किन्तु जिस सेना का सेनापती मैं हूँ दुर्योधन। उस सेना में अंग राज करने के लिए कोई स्थान नहीं हो सकता। वैसे भी हमारे बीच कडवाहटों की एक नदी है। मैं नहीं चाहता कि इस नदी का पाहट और बढ़े। यदिया ऐसा है तो। मन मैला न करो मित्र। मैं तो स्वयमी गंगा पुत्र भीश्म के धोज तले युद्ध नहीं कर सकता। इनके होते हुए तुम्हें मेरी आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी युद्ध में। क्योंकि ये तो मेरे गुरु के सर्वश्रेष्ट शिष्य है। परन्तों मैं तुम्हें ये वचन अवश्य देता हूं कि यदि ये वीरगति को प्राप्त हो गए तो मैं अपना धनुष लेकर रणभूमी में आ जामगा। तो मुझे आग गया है पितामा अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई है वत्स। कि अभी भी कुछ कहने को रह यह है ताद्च्री हाँ गंधार मेरेश अभी भी कुछ कहना रह गया है। कि मैं पांड पुत्रों के प्राण नहीं लूँगा यह तो बड़े आश्चर्य का विश्य है गंगा पुत्र क्या आप सेनपती होंगे और शत्रों के प्राण नहीं लेगे कि दुर्योधन के शत्रुवे सेनिक नहीं है जो युद्ष्टर के ध्वज तले युद्ध कर रहे होंगे दुर्योधन के शत्रुवे राजा महराजा वे युद्धा भी नहीं होंगे जो युद्ष्टर के और से युद्ध करने आएंगे कि दुर्योधन के शत्रूबे पांच पांडव हैं और आप उनी पर वांड नहीं चलाएंगे कि मानलो मित्र दुर्योधन पितामा की ये बात भी मानलो कि परन्तु मुझे अग्यादोगं का पत्र क्योंकि मुझसे तो इस कक्ष में सास भी नहीं लिया जा रहा है अंकि राच हरून उनके प्राच सीख हम बीते युगों से नए युग का करे स्वागत करे स्वागत करे स्वागत करे स्वागत स्वागत करे स्वाध रीजैन करे लड है करे स्वागत आगत बात करे समत करे तो करे समत अ़जने हम बात कर दो